खेल के माध्यम से भारत और इराक के मध्य आकसी सामंजस्य बढ़ाने और एक दूसरे की सांस्कृतिक विरासत को समझने के लिए नॉइडा स्थितमारवा स्टूडियो में इंडो इराक फिल्म और कल्चरल फोरम और फुटवॉली एसोसियेशन ओफ इंडिया कार्यक्रम का आयोजन किया गया भात्य परंपरा के अनुसार दीप प्रज्वलनकर गणेश वंदना के साथ कार्यक्रम की विदिवत शुरूआत की गई इस कार्यक्रम में इराक और भारत के खिलाडियों का भी स्वागत किया गया कार्यक्रम में आतिती के रूप में फाउंडर प्रेजिडेंट फुटवॉली एसोसियेशन ओफ इंडिया, राम अवतार, मुकेश शर्मा, साफा साहेव नयेफ, निकसन थोटन, इला रानी शर्मा, नरेंद्र शर्मा आदी मौजूद रहे कार्यक्रम में आई जोती श्रिवास्तव ने अपने कथक कली निर्त्य से अपनी अदाओं से लोगों का दिल जीत लिया महीं सिधार्ट किशोर ने मौला मौला गीत गा कर लोगों का मन महुलिया मौला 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 मीरे मौला आपको बता दें कि मारवा स्टूडियो के संस्थाफ़क और ICMEI के प्रेजिडेंट डॉक्टर संदीब मारवा का कहना है कि इराक और इंडिया के बीच बहुत अच्छे संबंध हैं और आगे भी रहेंगे इस कारेकरम के माध्यम से दोनों देशों के बीच और गहरे संबंध हो गए हैं खेल का हमारे जीवन में बहुत महत्व हैं और हम आशा करते हैं कि आगे भी और देशों के साथ खेल के जरिये जुड़े रहने का मौका मिले आपको बता दें कि कारेकरम के अंत में इराक से आए लोगों और फुटबॉली के खिलाडियों को इंडो इराक फिल्म एंड कल्चरल फोरम का सर्टिफिकेट दे कर सम्मानित किया गया नित्वत्वत्स गार कर की बता भी और मिले की रवीन देंडार। और य्या है थच्छिक ब हले कि आगे तेंडावर folder bliss को जो जो गए बताल睡 है 속 में कि अन्या देंड कि आगे यहां जब है फिर फॉर आग से अगधर के इंडिया टीम इंडिया थे स्पॉर्ट टोगधर इंशाहाला। हो जाए तो दस दिन पहले जैसे मैसेज आए तो मह उस काम में लग गया दिन रात लगके और महारवाजी का बहुत स्पोर्ट है और थैंक यू डॉक्टर संधी महारवाजी तो दिख एवेंट और नाइज थैंक यू रिमक्च और वेलकम माई एराक फ्रेंड मिस्टर सफा थ तो मिस्टर साथ असाथ थैंक यू रिमक्च और इंडिया का जो फ्रेंडली मैंश रहा है यह बहुत बड़ा मैसिज विस्व में जा रहा है तुनिया में जा रहा है और आप लोगों के महारवाजी में यह कहेंगे कि जो बहुत जल्द बाजी में हमें और एक ऐसे माहोल ज दुनिया इस वक्त बहुत ही आपस में जो जो इंटर्नल हालात है वो ठीक नहीं है उस समय संदीब महरवाजी के बहुत बड़े सायोग के साथ महरवाज स्टूडियो के सायोग के साथ राम उतार जी और हमारी टीम ने इने लिया कि आज इस फ्रेंडली मैच की बहुत सब अर एक मैसेझ की जोत है पीस की जोत है वो mercy को सान्थी का संथी जाना क्या यही लेकर हम्य फ्रेंडली मैच कर आ रहे हैं और THANK YOU IRAK और INDIA जानयवाजip। wonderful opportunity to extend my heartiest thanks to Mr. Safa and Mr. Saad who are representing Foot Volley Association from Iraq they are here in India let me tell you, it has been almost 4-5 years we have been actually struggling to make Foot Volley as one of the national games and international games abroad this game is quite popular but in India this game was not very popular and thanks to Ram Avtarji who has been actually working from last 10 years maybe more than that, on this game and now we are very happy, only yesterday we have received the confirmation that the All India Schools Association and All India University Association have accepted foot volley as the national game and this game now is going to be played in every school and every college, time to come. This time when we came to know that the team from Iraq is arriving India, we made it a point that we must host this team in Marwa Studios and we must give them a full respect and honour because now foot volley is our responsibility. We feel that this game must get popular very soon in India and these kind of small events, they are going to add a lot of cooperation and awareness about the games into the whole country and abroad definitely. Sir, yours is a really well-known name in the field of entertainment industry, but now you are getting sports as well to bring the nations together. So how long are you looking at this journey to go? Probably many people, they don't know that I have already created a world record in 2010 games and at that time I tried to mix up the games and media together. We covered Queen's Baton Relay from Vaga border to Nehru Stadium and we touched all the 28 states, 5 union territories of India, 20,000 km, 300 events, 900 cities and we clicked 10,000 pictures, 1,000 hour of filmmaking, 102 radio programs, 102 short films in 102 days of Queen's Baton Relay. And the opening film of Commonwealth Games was also produced by Marwa Studios and 900 people were selected to run Baton and I had the wonderful and a golden opportunity to run from Jaipur to New Delhi. And even students of Asian Academy of Film and Television, 75 students supported 75 different media companies who were in New Delhi to cover that Commonwealth Games. We assisted them. Now this is one, my one involvement. The second involvement is that every year we have an annual sports event which is called Athlema and this year we had almost 2,000 athletes from all over India who performed in 10 different games and this games, Athlema is getting popular day by day in a big way. Then we have an Asian Premier League where we try to cover about six games including cricket which is a very popular football and volleyball and including indoors games in this Asian Premier League. And the overall sports event is rock set.